नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं हिंदी के पंद्रह अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। यदि आप हमारे रेगुलर वीडियो देख रहे होंगे तो आपको पता होगा कुछ दिन पहले ही हिंदी की एक सीरीज़ चालू की जिसमें आपको हर वीडियो में पंद्रह प्रश्न मिलेंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। उन सभी की आपको व्याख्या सहित उन प्रश्नों को बताया जाएगा। तो भाग एक हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं, ये भाग दो हैं। यदि पहला भाग आपको देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या फिर यहाँ पर आई बटन पर आपको एक लिंक दिखेगी, जैसे ही वहाँ पर आप क्लिक करेंगे आप आसानी से उस पहले भाग को यानी कि पहले पार्ट को देख सकते हैं। जो कि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको हम हर वीडियो में बताते हैं कि आप हमारे ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिए और थोड़ा सा इंतजार करिए, वहाँ पर आपको ये पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगी। एक या दो दिन में ऐप्स को खोलकर देख लीजिएगा, वहाँ पर सभी पीडीएफ आपको वन बाय वन करके मिल जाएगी। साथ ही साथ अभी तक आपने हमारे सेकंड चैनल मेरा घर मेरा स्कूल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर कक्षा छः से लगाकर बारहवीं तक जितनी भी एनसीईआरटी बुक है उन सभी का सोल्यूशन आपको वहाँ पर मिलने वाला है। वैसे पचास प्रश्न हम अपलोड कर चुके हैं जिसको आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है हिंदी का। निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य है आपके सामने यहाँ पर देखिए चार विकल्प दिए हुए हैं, इसमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है उसको आपको अच्छे से पढ़कर बताना है। वहाँ अनेकों लोग उपस्थित थे, मकान की बाईं ओर सड़क है, उनकी माताजी दिल्ली में रहती हैं, या फिर मैं तीन भाई हूँ। इनमें से आपको बताना है शुद्ध वाक्य कौन सा होगा। तो यहाँ पर देखिए राइट आंसर होगा उनकी माताजी दिल्ली में रहती हैं, यह वाक्य शुद्ध होगा। बाकी आ, बा और दा ये जो तीन विकल्प हैं ये अशुद्ध होंगे। अब हम इनको शुद्ध बनाएंगे कि किस प्रकार से लिखे जाएंगे तब ये शुद्ध होंगे। तो यहाँ पर देखिए पहला विकल्प है वहाँ अनेकों लोग उपस्थित थे, तो यहाँ पर अनेकों की जगह पर क्या आएगा, अनेक आएगा। वहाँ अनेक लोग उपस्थित थे तब जाके ये शुद्ध वाक्य होगा। दूसरा विकल्प आपको शुद्ध लग रहा होगा कि दूसरा भी शुद्ध है और तीसरा भी शुद्ध है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो बा वाला विकल्प है ये शुद्ध नहीं होगा। मकान की बाईं ओर सड़क है ये बिल्कुल आपको शुद्ध लग रहा होगा, लेकिन मकान की ओर जो ओर लिखा हुआ है ये इस प्रकार लिखा जाता ना कि इस प्रकार। तो जब इस प्रकार लिखा जाए तो ही शुद्ध होगा। मकान की बाईं ओर सड़क है तो ये हम यदि इसको शुद्ध मानेंगे तो इस प्रकार से आप इसको शुद्ध मान सकते हैं। देखिए फोर्थ जो है मैं तीन भाई हूँ, तो इसको तो आप देख ही सकते हैं कि इसमें अशुद्धि है और उसको शुद्ध मानेंगे तो किस प्रकार से मानेंगे कि हम तीन भाई हैं। तो आप समझ ही गए होंगे इन चारों विकल्पों को कि इसको हम शुद्ध कैसे बनाएंगे और शुद्ध वाक्य हम कैसे पहचानेंगे। तो चलिए दूसरा प्रश्न है हमारा, निम्नांकित में तद्भव शब्द है। यहाँ पर देखिए आपको तद्भव शब्द बताना है, जीव है, पक्षी है, कार्य है या फिर दस है। इन चारों विकल्पों में से कौन सा तद्भव है इसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा कार्य। याद रखिएगा कार्य एक तद्भव शब्द है। अब बात करते हैं कि कार्य का तत्सम शब्द क्या होगा। तो याद रखिएगा कार्य को यदि हम तत्सम रूप में जाने तो इसका जो नाम होगा वो होगा काज। क्या होगा? काज। यानी कार्य क्या है? एक तद्भव शब्द है, और काज क्या है? एक तत्सम शब्द है। अब बात करते हैं जीव, पक्षी और दस। जब ये तद्भव शब्द नहीं है तो कौन से शब्द होंगे? तत्सम शब्द होंगे। अब इनके हम तद्भव शब्द जानेंगे कि इनके तद्भव शब्द क्या होंगे। तो यहाँ पर देखिए जीव का जो तद्भव शब्द होगा वो जिह्वा होगा। और पक्षी की बात कर लेते हैं, पक्षी का जो तत्सम शब्द होगा वो क्या होगा? पक्षी का तत्सम शब्द पक्षी होगा, सॉरी पंक्षी होगा। पंक्षी ये तत्सम शब्द होता है पक्षी का, और दस का होता है दस। इस प्रकार से हम लिखेंगे। तो ये जो दस लिखा हुआ है दोस्तों ये तद्भव शब्द है, और ये जो दस लिखा हुआ है ये तत्सम शब्द है। थोड़ा सा ही डिफरेंस होता है, लेकिन आपको ये समझने की आवश्यकता है। देखिए जिस प्रकार से मैंने आपको बताया है उस प्रकार से आपको याद रखना है। कार्य का होगा जी, सॉरी कार्य का होगा काज, पक्षी का होगा पंछी, दस का होगा दस, और जीव का होगा जिव्या। तो इन बातों का ध्यान आपको रखना है, कौन सा तद्भव है कौन सा तत्सम है, इसके बारे में आपको जान लेना आवश्यक है, क्योंकि इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। कौन सा शब्द बादल का पर्यायवाची नहीं है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है। यहाँ पर बादल का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आप चारों विकल्पों को देखेंगे, पयोद, पयोधर, पयोधि और पयोधा। तो आपको चारों ही विकल्प बादल के पर्यायवाची शब्द लगेंगे, लेकिन एक विकल्प ऐसा है जो बादल का पर्यायवाची नहीं है, उसी को आपको पहचानना है, क्योंकि इसी प्रकार के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं कंफ्यूजन वाले, और आप वहां पर गलत करके आ जाते हैं। थोड़ा सा आप ध्यान देंगे तो आप इस प्रश्न को गलत नहीं करेंगे। देखिए यहाँ पर बादल का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है, तो राइट आंसर होगा हमारा पयोधि। याद रखिएगा बादल का पर्यायवाची शब्द पयोधि नहीं होता है, पयोधि समुद्र का पर्यायवाची शब्द होता है। याद रखिएगा पयोधि किसका पर्यायवाची शब्द होता है? समुद्र का पर्यायवाची शब्द होता है। यहाँ पर जरूरी नहीं कि चारों विकल्प इसी प्रकार के आए, तो आपको बादल के पर्यायवाची शब्दों के बारे में याद होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए बादल के जो पर्यायवाची शब्द होते हैं वो अम्बुद, जलधर, जीमुत, नीरद, पयोद, पयोधर, वारिद एवं पयोधा, ये सभी बादल के पर्यायवाची शब्द होते हैं। साथ ही आपको समुद्र के पर्यायवाची शब्द को भी याद रखना है। तो यहाँ पर समुद्र के पर्यायवाची शब्द होते हैं अब्धि, जलधि, नदीस, पयोधि, पारावर, रत्नाकर और वारिधि, ये सभी समुद्र के पर्यायवाची शब्द होते हैं। तो इन सभी को आपको याद में रखना है। यदि यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है तो आप हमारे ऐप्स TET SUCCESS के माध्यम से इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं, जिसकी व्याख्या आपको जैसे ही पंद्रह प्रश्न समाप्त होंगे और आपको वहाँ पर व्याख्या देखने को मिलेगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पर आंसर आपको पता चल ही गया होगा कौन सा होगा। ये भारत के आगामी कर्णधार है, वाक्य में अशुद्धि। आपको इस वाक्य में अशुद्धि पहचानना है, कौन सी होगी? विशेषण संबंधी होगी, संज्ञा संबंधी होगी, सर्वनाम संबंधी होगी या फिर क्रिया संबंधी होगी। तो सबसे पहले हम इसका शुद्ध रूप जानेंगे इस वाक्य का। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ये भारत के आगामी कर्णधार है। इसका शुद्ध रूप होता है कि ये भारत के भावी कर्णधार ना की आगामी। तो यहाँ पर आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि इसमें कौन सी अशुद्धि होगी, विशेषण संबंधी अशुद्धि होगी। ये भारत की आगामी कर्णधार है, इस प्रकार का वाक्य शुद्ध होगा। शुद्ध वाक्य होता है ये भारत के भावी कर्णधार है और इस वाक्य में विशेषण संबंधी अशुद्धि होगी। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पर पहला वाला होगा। चलिए अगला प्रश्न है, आसमान सिर पर उठाना मुहावरे का सही है। यहाँ पर आपको मुहावरे का सही बताना है। उधम करना, बहुत शोर करना, कोलाहल मचाना या फिर उक्त सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा जो आसमान सिर पर उठाना मुहावरे का अर्थ होता है वो उधम करना भी होता है, बहुत शोर करना भी होता है और कोलाहल मचाना भी होता है। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पर उक्त सभी होगा। एक उदाहरण के तौर पर हम जानें तो शिक्षक की अनुपस्थिति में छात्रों ने आसमान सिर पर उठा लिया। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पर कौन सा होगा, फोर्थ वाला होगा। चलिए अगला प्रश्न है, घास पात का ढेर के लिए एक शब्द है। यहाँ पर देखिए घास पात का ढेर के लिए आपको एक शब्द बताना है, क्या होगा, वन्या होगा, तृणा होगा, अरण्य होगा या फिर ग्राम्य होगा। काफी इंपॉर्टेंट है, घास पात का ढेर के लिए आपको एक शब्द बताना है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा अरण्य। याद रखिएगा इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर घास पात का ढेर के लिए एक शब्द कौन सा होगा, अरण्य होगा। सा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। चलिए अगला प्रश्न है, गढ़वाली बोली आती है। यहाँ पर आपको बताना है जो गढ़वाली बोली है ये किसके अंतर्गत आती है, हिमाचली हिंदी के अंतर्गत आएगी कि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आएगी कि पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत आएगी या फिर पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आएगी। तो याद रखिएगा जो गढ़वाली बोली आती है वो पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत आएगी। कौन सी हिंदी के, पहाड़ी हिंदी के अंतर्गत। और जो यहाँ पर बोलियां बोली जाती हैं इसमें भी दो क्षेत्र कौन कौन से हैं, पहला है पश्चिमी पहाड़ी और दूसरा है मध्यवर्ती पहाड़ी। अब यहाँ पर देखिए पश्चिमी पहाड़ी में कौन से क्षेत्र आते हैं, जौनसार, शिमला, सिरमौर, चंबा व मंडी के जो आसपास के क्षेत्र हैं वो क्षेत्र आते हैं, यानी कि उस क्षेत्र में ये बोली बोली जाती है। और दूसरा होता है मध्यवर्ती पहाड़ी जिसमें गढ़वाल और कुमाऊँ और ये क्षेत्र मध्यवर्ती पहाड़ी के अंतर्गत आते हैं। तो याद रखिएगा पहाड़ी हिंदी की बोलियों के दो भाग होते हैं, एक तो होता है पश्चिमी पहाड़ी और दूसरा होता है मध्यवर्ती पहाड़ी। तो यहाँ पर आप समझ ही गए होंगे राइट आंसर हमारा कौन सा होगा, तीसरा वाला होगा। चलिए आचरण की सभ्यता शीर्षक निबंध के लेखक है। यहाँ पर आचरण की सभ्यता जो कि एक निबंध है, इसके लेखक के बारे में आपको बताना है कौन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। वियोगी हरि हैं, सरदार पूर्ण सिंह हैं, महादेवी प्रसाद द्विवेदी है या फिर श्याम सुंदर दास है। तो यहाँ पर आचरण की जो सभ्यता जो कि एक निबंध है, इसके लेखक सरदार पूर्ण सिंह। याद रखिएगा, सरदार पूर्ण सिंह आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक है। साथ ही साथ इनके मुख्य रचनाओं के बारे में जानते हैं, इनकी मुख्य रचना कौन कौन सी है, तो याद रखिएगा कन्यादान या नैनों की गंगा, पवित्रता, सच्ची वीरता, मजदूरी और प्रेम एवं आचरण की सभ्यता, ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। तो याद रखिएगा राइट आंसर हमारा यहाँ पर बावाला होगा। चलिए अगला प्रश्न है, ऐसी वस्तु जिसका इंद्रियों से अनुभव हो सके के लिए आपको एक शब्द बताना है। यहाँ पर ऐसी वस्तु जिसका इंद्रियों से अनुभव हो सके, इसके लिए आपको एक शब्द बताना है। क्या होगा? गोचर होगा, अगोचर होगा, अदृश्य होगा या फिर अस्पर्श होगा। यहाँ पर आपको राइट आंसर बताना है क्या होगा। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऐसी वस्तु जिसका इंद्रियों से अनुभव हो सके, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? गोचर होगा। याद रखिएगा गोचर यहाँ पर राइट आंसर होगा। चलिए, चिदम्बरा किसकी कविता का संग्रह है? यहाँ पर आपको बताना है जो चिदम्बरा जो कि एक कविता है ये किसके द्वारा लिखी गई है? निराला, अज्ञेय, सुमित्रा नंदन पंत या फिर नागार्जुन। महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पर राइट आंसर होगा सुमित्रा नंदन पंत। याद रखिएगा जो चिदम्बरा है जो कि कविता है ये सुमित्रा नंदन पंत के द्वारा लिखी गई है। साथ ही साथ इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं उनके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। वीणा, ग्रंथि, पलवन, युगांत, युगवाणी, स्वर्ण किरण, स्वर्ण धूलि, युगपथ, अतिभा, चिदम्बरा, लोकायतन, कला एवं बूढ़ा चांद, ये सभी सुमित्रा नंदन पंत की महत्वपूर्ण रचनाएं हैं या फिर इनकी प्रमुख रचनाएं कह सकते हैं। तो इन सभी रचनाओं के बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पर सा वाला होगा। चलिए, चारु चंद्रलेख शीर्षक उपन्यास के लेखक है। यहाँ पर देखिए चारु चंद्रलेख एक उपन्यास है, इसके लेखक के बारे में आपको बताना है किसके द्वारा लिखी गई है। जैनेन्द्र कुमार के, हजारी प्रसाद द्विवेदी के, प्रेमचंद के या फिर अमृत लाल नागर के। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा जो यहाँ उपन्यास है ये हजारी प्रसाद द्विवेदी के द्वारा लिखा गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। साथ ही साथ इनके द्वारा बाणभट्ट की आत्मकथा, अनामदास का पौधा तथा पुनर्वाह, ये भी इनके ही द्वारा लिखे गए उपन्यास है। तो इन सभी उपन्यासों के बारे में आपको याद होना चाहिए कि चारु चंद्रलेख के जो लेखक है वो भी हजारी प्रसाद द्विवेदी है। बाकी बाणभट्ट की आत्मकथा, अनामदास का पौधा और पुनर्वा, इन सभी के जो उपन्यास लिखे गए हैं इन सभी उपन्यास के कौन है लेखक? हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा कौन सा होगा? बा वाला होगा। चलिए अगला प्रश्न और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको जो आठ कवि हैं उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। कौन सा भक्त या फिर कवि अष्टछाप का नहीं है? जो अष्टछाप के जो आठ कवि हैं उसमें कौन सा कवि नहीं है, इन चारों विकल्पों में से आपको बताना है। छीत स्वामी हैं, सुंदरदास हैं, कुंभन दास हैं या फिर परमानंद दास हैं। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा सुंदरदास। याद रखिएगा, अष्टछाप के कवियों में सुंदरदास नहीं आते हैं। छीत स्वामी, कुंभनदास और परमानंद दास ये तीनों ही अष्टछाप के कवि हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको जो आठ कवि हैं उनके बारे में पता होना चाहिए, जो कि इस प्रकार है। सूरदास जी हैं, कुंभनदास जी हैं, परमानंद दास जी हैं, कृष्णदास हैं, छीत स्वामी हैं, गोविंद स्वामी हैं, चतुर्भुज दास हैं और नंददास हैं। ये आठ अष्टछाप के कवि हैं। साथ में पूछा जाता है कि कौन सा कवि किसका शिष्य है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि वल्लभाचार्य के शिष्य भी चार थे और विट्ठलनाथ के शिष्य भी चार थे, टोटल आठ थे। कौन से चार किसके शिष्य थे इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। सबसे पहले वल्लभाचार्य के शिष्य थे सूरदास जी, कुंभनदास कुंभनदास जी, परमानंद दास जी और कृष्णदास जी। ये चार वल्लभाचार्य के शिष्य थे। बाकी विट्ठलनाथ के शिष्य थे जो कि इस प्रकार है छीत स्वामी, गोविंद स्वामी, चतुर्भुज दास और नंददास। ये चार शिष्य विट्ठलनाथ के थे, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न है, बांस के छिलके का बना हुआ पंख के लिए शब्द आपको बताना है, यानी कि यहाँ पर एक शब्द बताना है। बांस के छिलके का बना हुआ पंख के लिए एक शब्द क्या होगा? बेना होगा, बेना, बीन या फिर बेनू। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर बेनू। याद रखिएगा, जो बांस के छिलके का बना हुआ पंख के लिए एक शब्द होगा वो बेनू होगा। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पर फोर्थ वाला होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आपको एक मुहावरे का अर्थ बताना है, हाथ ना धरने देना। इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? बहुत बलवान होना, बातों में आना, कंजूस होना या फिर किसी को मित्र ना बनाना। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा बातों में आना। मुहावरा जो है हाथ ना धरने देना, इसका अर्थ होता है हाथ ना धरने देना। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो बा वाला होगा। चलिए अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। कौन सा शब्द हाथ का पर्यायवाची है? यहाँ पर देखिए हाथ का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है, कंगूल, वारिद, रष्ट या फिर कोक। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा हमारा कोक। कोक हाथ का पर्यायवाची शब्द होता है। साथ ही साथ हस्त और कर ये दोनों भी हाथ के ही पर्यायवाची शब्द है। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा वो फोर्थ वाला होगा। और यहीं पर हमारे जो पंद्रह प्रश्न थे आज के हिंदी के, वो यहीं पर समाप्त होते हैं। आज के वीडियो आपको कैसा लगा आपको कमेंट्स के माध्यम से बताना है। जो आपको ये पीडीएफ मिलेगी वो पंद्रह प्रश्न के बाद कुछ इस प्रकार मिलेगी, आपको यहाँ पर देख सकते हैं। ये सभी आपको यहाँ पर व्याख्या सहित मिलेंगे। जिस प्रकार से यहाँ पर पीडीएफ आपको दिख रही है वैसे ही ये पीडीएफ आपको हमारे ऐप्स के ऐप्स में अवेलेबल हो जाएगी कुछ दिन बाद। तो आप ऐप्स को डाउनलोड करके रख, रख लीजिए। बाकी जितनी भी पीडीएफ अभी तक हम अपलोड कर चुके हैं उनको आप पढ़ सकते हैं, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो यहीं पर वीडियो समाप्त होता है। जल्दी ही एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।